तो जी चैनल पर ऑलरेडी बहुत सारे Funamental Analysis के वीडियोस मैं पोस्ट कर चुका हूं और आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं हैप्पीएस्ट माइंड टेक के Funamental Analysis के बारे में। तो अगर आपने जो भी चैनल पे वीडियोस मैंने पोस्ट किए हैं Funamental Analysis के वो चेकआउट नहीं किए तो एक बार विजिट करके चैनल पर आप चेकआउट कर सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट दिया हुआ है वहां से भी आप चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी सारे IT stocks या फिर पावर सेक्टर के स्टॉक्स या और भी अदर सेक्टर के स्टॉक्स का Funamental Analysis मैं कर चुका हूं। अब अगर बात करें हैप्पीएस्ट माइंड की, तो हैप्पीएस्ट माइंड भी IT से ही बिलोंग करता हुआ देखने को मिलता है। share price की बात करें तो मार्केट की इस करेक्शन में लगभग साढ़े आठ सौ नौ सौ रुपये के आसपास करंटली स्टॉक देखने को मिलता है। और अगर मार्केट कैप की बात की जाए तो मार्केट कैप यहाँ चौदह हजार आठ सौ सत्रह करोड़ का देखने को मिलता है। अब share price और मार्केट कैप जिस समय आप वीडियो देख रहे होंगे मे भी थोड़ा बहुत डिफरेंट होगा। स्क्रीन पर भी आपको एक हज़ार रुपये दिख रहा है क्योंकि जिस समय मैंने डाटा रेडी करवाया था एक हज़ार रुपये था, बट मार्केट उसके बाद और वॉलेटाइल हुआ तो स्टॉक का प्राइस थोड़ा बहुत नीचे भी आ गया, तो मार्केट कैप भी थोड़ा बहुत कम हो चुका। अब अगर कंपनी के ओवरव्यू की बात करें तो कंपनी जो है फाउंड की गई थी 2011 में बाय अशोक सूटा, अशोक सूटा जी के द्वारा। और कंपनी अगर हम देखें तो ऑपरेट करती है इंडिया में, US, UK, Canada, Australia and Middle East में। तो IT की कंपनी है तो जाहिर सी बात है ग्लोबली बिजनेस तो देखने को मिलना ही है। अब यहाँ पर और अगर आगे डिटेल्स देखें तो it's an IT company ranked 4 in IT service which work on disruptive technologies. तो यहाँ पर कंपनी जो है फोर्थ नंबर पर रैंक करती हुई देखने को मिलती है। और किन किन चीज़ों पे कंपनी काम करती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे, ब्लॉकचेन पे, cloud server, digital process automation पे, इंटरनेट ऑफ थिंग्स पे जिसको आईओटी भी बोलते हैं, रोबोटिक ड्रोन्स पे, सिक्योरिटीज, वर्चुअल या ऑगमेंटेड रियलिटी पे, और उसके अलावा और भी बहुत सारे सेक्टर्स। अब अगर हम बात करें यहाँ पर तो कंपनी की ए फोर पॉइंट टू की रेटिंग देखने को मिलती है ग्लास डोर के द्वारा, और कंपनी के पास टोटल एक सौ तिरपन क्लाइंट हैं। इतने सारी चीज़ों पे कंपनी काम कर रही है और डेढ़ सौ से ज़्यादा क्लाइंट बेस यहाँ पर कंपनी का देखने को मिलता है। और धीरे-धीरे ये क्लाइंट बेस और भी बड़ा होता जा रहा है क्योंकि कंपनी अपने बिजनेस को काफ़ी तेज़ी से एक्सपेंड भी कर रही है। कंपनी यहाँ पर डिलीवर करती है service across industries sector such as retail, edutech, industrial, B F S I, hitech, engineering, R and D, manufacturing, travel, media, entertainment and other. तो इन सब चीज़ों के लिए यहाँ पर कंपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती हुई हमको देखने को मिलती है। अब अगर स्टॉक के हम Price Chart की बात करें तो स्टॉक लिस्ट हुआ था सितंबर 2020 में। सितंबर 2020 से लेके अभी तक कंपनी ने ऑलमोस्ट 180% के रिटर्न दे दिए, यानी कि अगर आप देखोगे तो लगभग हम कह सकते हैं कंपनी को पौने दो साल हुआ है। पौने दो साल के अंदर स्टॉक ने काफ़ी धुआंधार रिटर्न्स बना के दिए हैं, बट मार्केट की वॉलेटिलिटी है, स्टॉक बड़े लेवल पे जाने के बाद नीचे भी आता है, तो ये भी बड़े लेवल पे गया था, वहां से काफ़ी करेक्शन हुई है, बट स्टिल आपको काफ़ी अच्छे मौके मिल रहे हैं बहुत ही सस्ते में इन स्टॉक्स को खरीदारी करने का, क्योंकि ये सभी स्टॉक्स खासकर से IT के काफ़ी करेक्शन दिखा चुके हैं मार्केट की इस वॉलेटिलिटी में। अब अगर हम बात करें Share Holding Pattern की, तो Share Holding Pattern इसका काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। प्रमोटर के पास 53.26% का स्टेक नजर आता है, वहीं पब्लिक के पास 38.97% का स्टेक है, एफ आई आईज के पास 6.29% का स्टेक है और अगर डी आई आईज की बात करें तो 1.48% का स्टेक यहाँ देखने को मिलता है। यानी जितना प्रमोटर्स के पास है उसका लगभग हम कह सकते हो कि 70% स्टेक तो पब्लिक ही होल्ड करती है और पब्लिक में भी कुछ बड़ी पार्टीज हैं जो यहाँ पर होल्ड करती हुई देखने को मिलती हैं। तो Share Holding Pattern काफ़ी इंटरेस्टिंग इसका देखने को मिलता है। अब अगर कंपनी की स्ट्रेंथ की बात की जाए तो कंपनी का काफ़ी अच्छा हमको आरओई का ट्रैक रिकॉर्ड देखने को मिलता है जो 55.74% का देखने को मिलता है। वहीं अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो प्रॉफिट ग्रोथ भी कंपनी काफ़ी अच्छा शो करती है और पिछले तीन सालों का 143.18% के आसपास हमको देखने को मिलता है। अब अगर हम कैश कन्वर्जन रेशो की बात करें तो वो भी काफ़ी इफेक्टिव देखने को मिलता है जो है 92.84 का। और वहीं कंपनी के ऑपरेटिंग लेवरेज की बात करें तो 14.48 टाइम्स ये भी नज़र आता है। तो इतनी सारी कंपनी की अगर स्ट्रेंथ है तो जाहिर सी बात है थोड़ी बहुत वीकनेस भी हमको देखने को मिलेंगी। अब वीकनेस की अगर हम बात करें तो करंट प्राइस जो है वो इंट्रिंसिक वैल्यू से थोड़ा ज़्यादा नज़र आता है, यानी कि स्टॉक का प्राइस थोड़ा इंट्रिंसिक वैल्यू से ऊपर है। अगर स्टॉक के बुक वैल्यू की बात करें तो बुक वैल्यू से लगभग 30 गुना ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आता है, जो मैं बोलूँगा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। काफ़ी सारे स्टॉक ऐसे हैं जो काफ़ी ऊपर ट्रेड करते हैं अपनी बुक वैल्यू से। वहीं कंपनी के रेवेन्यू की बात करें तो ऑलमोस्ट 15% रेवेन्यू सिर्फ सिंगल एक कस्टमर से देखने को मिलता है, जो थोड़ा सा आगे चल के दिक्कत दे सकता है। इनकेस वो कस्टमर कंपनी के साथ बिजनेस बंद कर दे या कम कर दे तो कंपनी को ऑल ऑफ सडन रेवेन्यू में काफ़ी फॉल देखने को मिल सकता है। वहीं अगर हम टॉप 20 कस्टमर्स की बात करें तो वो लगभग 66.5% रेवेन्यू का कंट्रीब्यूट करते हैं। तो यानी अगर आप देखोगे तो कंपनी के पास मेजरली यहाँ पर लगभग 21 ऐसे क्लाइंट है जहां से 80% तक रेवेन्यू जनरेट होता है और रेस्ट जो बचे हुए क्लाइंट है उन क्लाइंट से सिर्फ 20% रेवेन्यू जनरेट होता है। तो यहाँ पर कंपनी को बिजनेस एक्सपेंड करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर इन कस्टमर्स में से किसी भी एक कस्टमर या दो कस्टमर के साथ थोड़ा बहुत अगर बिजनेस ऊपर नीचे होता है तो उस कंडीशन में रेवेन्यू में काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं। अब अगर हम बात करें कस्टमर जो एक्टिव हैं कंपनी के पास, वो 173 थे फाइनेंशियल ईयर 2018 तक, बट करंटली फाइनेंशियल ईयर 2021 में वो 152 रह चुके थे और अभी फिलहाल अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट 153 के आसपास एक्टिव क्लाइंट देखने को मिलते हैं, यानी कि 20 क्लाइंट ऐसे हैं जो ऑलरेडी काम बंद कर चुके हैं। वही चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि फ्यूचर में हो सकता है कभी हमको वापस से जो ये मेजर 80% रेवेन्यू जनरेशन वाले क्लाइंट्स देखने को मिल रहे हैं, कोई इनएक्टिव हो जाए, कोई बिजनेस बंद कर दे अपना या फिर कम कर दे, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा वीकनेस देखने को मिल सकता है। अब मेन चीज़ आती है कि should we buy this stock, क्या हमको ये स्टॉक खरीदना चाहिए?
Company is fundamentally strong for long term investment, ये मैंने ऑलरेडी पहले भी बताया है कि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। फंडामेंटली अगर आप देखोगे तो काफ़ी मजबूत नजर आता है और कंपनी ग्रो करती हुई नजर आ रही है मासिव पेस पर। वैल्यूएशंस थोड़ी सी कंसर्न करती है, बट अभी वॉलेटिलिटी मार्केट में इतना हो गया तो वो मेरे हिसाब से वैल्यूएशंस पर भी आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए। काफ़ी अच्छी सस्ती वैल्यूएशंस पर मिल रहा है और स्टॉक जो ट्रेड कर रहा है वो 120 के पीई पे ट्रेड कर रहा है। अब वो भी एडजस्ट हो चुका होगा, क्योंकि अगर पी एडजस्ट नहीं होगा, मार्केट की इतनी करेक्शन में स्टॉक करेक्ट हो रहा है तो पी को भी एडजस्ट होना बनता है। पी अगर एडजस्ट नहीं हो रहा तो कहीं ना कहीं फिर आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए और इसमें करेक्शन देखने को मिल सकती है। कंपनी की अगर Fundamentals की बात की जाए तो मार्केट कैप 14,817 करोड़ के आसपास है। करंट प्राइस जिस समय आप वीडियो देख रहे हो उस समय कुछ और हो सकता है, जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूँ उस समय लगभग साढ़े आठ सौ रुपये का है और जिस समय मैंने डाटा तैयार करवाया था उस समय हज़ार रुपये था। 52 वीक हाई लगभग सोलह सौ रुपये है, 52 वीक लो 650 के आसपास है। स्टॉक का पी ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो एडजस्ट थोड़ा हो चुका है, 92 का पी करंटली फंडामेंटल के डाटा में दिखता है। बुक वैल्यू की अगर हम बात करें तो 42 रुपीज़ है। डिविडेंड कंपनी बहुत माइनर सा देती है, 0.29% का डिविडेंड यील्ड देखने को मिलता है। आरओसी 36 से ज़्यादा का है, 36% का आरओसी मैं बोलूँगा काफ़ी इंप्रेसिव है। आरओई की अगर बात करें तो वो भी 42 का देखने को मिलता है, 42% का आरओई भी काफ़ी इंप्रेसिव है। फेस वैल्यू दो रुपये है। फ्यूचर में चल के कंपनी चाहे तो स्टॉक को स्प्लिट कर सकती है, एक शेयर के बदले दो शेयर दिए जा सकते हैं। अब अगर Annual Result Overview की बात करें तो मुझे ये बहुत ही स्ट्रांग देखने को मिलता है। सेल्स ग्रोथ पिछले एक साल में 9% बढ़ी है, पिछले तीन साल में लगभग 20% और पिछले पाँच सालों में साढ़े सत्रह परसेंट सेल्स ग्रोथ बढ़ती हुई देखने को मिलती है। अगर आप सेल्स ग्रोथ का चार्ट देखोगे तो ये बिल्कुल आपको ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। वहीं अगर प्रॉफिट ग्रोथ की बात की जाए तो पिछले एक साल में 120% से ज़्यादा का प्रॉफिट ग्रोथ है, पिछले तीन सालों में ऑलमोस्ट 144% के आसपास प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिलती है और पिछले पाँच सालों में सत्तानवे परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त और इम्प्रेसिव है। आरओई की अगर मैं बात करूं तो आरओई पिछले एक साल की बयालीस परसेंट है, पिछले तीन साल की पचपन परसेंट से ज़्यादा थी और पिछले पाँच सालों की बत्तीस परसेंट से ज़्यादा थी। यानी कुछ समय से वॉलेटिलिटी है जब से आरओई थोड़ा सा वीक है, अदरवाइज ये भी काफ़ी तेज़ी से ऊपर बढ़ रहा था और ये दिखाता है कि कंपनी कितनी मजबूत है। आरओसी की बात करें तो ऑलमोस्ट सेम आरओई वाला पैटर्न फॉलो किया है इसने भी, एक साल में साढ़े छत्तीस परसेंट, अगर तीन साल के डाटा पे जाएं तो लगभग साढ़े बत्तीस परसेंट के आसपास और पाँच साल के डाटा पे जाएं तो लगभग बीस परसेंट के आसपास हमको देखने को मिलता है। आरओसी भी इम्प्रूव हो सकता है अगर मार्केट थोड़ा सा स्टेबल हो, क्योंकि कंपनी के बिजनेस को कोई बहुत फर्क नहीं पड़ रहा है। स्टॉक का ऊपर नीचे होना आरओई आरओसी की वजह से थोड़ा सा दिखता है। तो आरओसी और आरओई में भी थोड़ी सी अगर इम्प्रूवमेंट आती है, कंपनी की सेल्स ग्रोथ बहुत इंप्रेसिव है, प्रॉफिट ग्रोथ बहुत इंप्रेसिव है, आरओई आरओसी थोड़ा सा और बढ़ जाए तो स्टॉक काफ़ी अच्छे तेज़ी से ऊपर जाएगा और वापस अपने जो भी हाई लेवल्स थे उनको अचीव कर सकता है। तो मैं अब अगर अपने कंक्लूजन की बात करूं तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में आप लॉन्ग टर्म पोजीशन बनाओ, एटलीस्ट 10-15 साल 20 साल के लिए बिल्कुल जा सकते हो। आज के समय पे भी 100 क्वांटिटी खरीद के छोड़ दोगे तो फ्यूचर में बहुत पैसा बना के देगा, क्योंकि कंपनी काफ़ी सारी चीज़ों पे काम करती है। सिर्फ ये नहीं है कि एक ही चीज़ पे काम कर रही है, कंपनी बहुत सारे सेक्टर्स पे काम करती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, ब्लॉकचेन हो, cloud server, digital process, IoT हो, चाहे रोबोटिक ड्रोन्स हो, वर्चुअल ऑगमेंटेड रियलिटी, और भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल मेरी तरफ से बाइंग रिकमेंडेशन है। फिलहाल इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना, सो that जो भी मैं वीडियोस पोस्ट करूंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। एंड कमेंट में मुझे बताना वीडियो कैसा लगा, और इसके अलावा आप ये भी कमेंट करके बता सकते हो कि नेक्स्ट आपको कौन से स्टॉक के ऊपर Funamental Analysis वीडियो चाहिए या फिर कोई Study Material वीडियो चाहिए, सो that मैं उस टॉपिक के ऊपर जल्द से जल्द वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा।